आपके अपने YouTube channel study point RC पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम शुरू करने वाले हैं GDS to PA postman MTS, यानी कि जीडीएस से प्रमोशन पाने के लिए हम एमटीएस की तैयारी करते हैं, Postman की तैयारी करते हैं या पीए की तैयारी कर, करते हैं। तो हमारे simple interest का टॉपिक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उससे एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा हमसे। तो simple interest यानी कि साधारण ब्याज, तो साधारण ब्याज के बारे में हम आज पढ़ेंगे। इससे पहले हमारे टॉपिक थे बोडमास और परसेंटेज, वो हम पढ़ चुके हैं, लाभ हानि भी हम पढ़ चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वो सभी क्लास देख सकते हैं। तो आज के लिए हमारा टॉपिक रहेगा simple interest. Simple interest है तो सभी एग्जाम के लिए ही महत्वपूर्ण है, तो हम सभी एग्जाम को कवर करते हुए सबसे ज़्यादा ध्यान हम GDS To PA जो हमारे postal department को उसको ध्यान में रखेंगे और उसके हिसाब से हम क्वेश्चन हल करेंगे और अन्य एग्जाम के लिए भी ये काफ़ी लाभदायक होगा। तो हम सबसे पहले इसकी महत्वपूर्ण जानकारियाँ देख लेते हैं कि हमें simple interest के अंदर किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो हमें ध्यान रखना है, सबसे पहले हमारी महत्वपूर्ण जानकारी के रूप में देख लेते हैं। हमें ध्यान रखना होगा मूलधन का। मूलधन को हम बोलते हैं प्रिंसिपल। प्रिंसिपल होता क्या है, जब हम कोई धन या तो उधार लेते हैं या हम उधार देते हैं, वह क्या होता है, मूलधन यानी कि प्रिंसिपल। उसके बाद में है ब्याज। ब्याज यानी कि इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का मतलब क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे इंटरेस्ट का मतलब हो गया अभी कि हम जो कोई धन देते हैं, जो हम धन उधार देते हैं, उसके बाद में हमें जितना एक्स्ट्रा रुपए मिलता है वह क्या होता है, ब्याज होता है। उसके बाद में होता है भी क्या, दर। दर यानी कि रेट। रेट से यहाँ पे अर्थ है कि रेट वो यानी कि दिए गए धन पे वो प्रतिशत है कि हम कितने परसेंट पर वो धन दे रहे हैं, यानी कि दस परसेंट पर दे रहे हैं, पाँच परसेंट पर दे रहे हैं, तो वो क्या होता है, दर यानी कि रेट। तो उसके बाद में है हमारे समय। क्या है भी, समय। समय क्या होता है, समय को बोलते हैं हम टाइम। समय वो होता है जब हम कितने समय के लिए हम धन उधार दे रहे हैं, तो वो होता है समय। उसके बाद में है मिश्र धन। मिश्र धन यानी कि अमाउंट, टोटल राशि भी आप आ, बोल सकते हैं हम, कुल राशि भी बोल सकते हैं, तो कुल धनराशि भी बोल सकते हैं। हमारे क्वेश्चन के अंदर आए ये भी आया पाया जा सकता है। तो आपके समझ में आ गया होगा, मूलधन हमें देखने को मिलेगा, ब्याज दर, समय, मिश्र धन, हमें ये सभी बातें देखने को मिलेंगी, हमने जान चुके हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं इसका फार्मूला क्या होता है, फिर हम बेसिक कॉन्सेप्ट से हम क्वेश्चन हल करेंगे, फार्मूले से भी हल करेंगे। तो हमारा बेसिक फार्मूला है तो टाइम यानी कि टाइम, इसको हम बोलते हैं टाइम, और इसको बोलते हैं प्रिंसिपल, और इसको बोलते हैं रेट, इसको बोलते हैं हम इसको बोलते हैं हम टाइम, इसको बोलते हैं हम प्रिंसिपल, इसको बोलते हैं हम रेट, यानी कि टीपीआर बटे सौ। इसको हम क्या बोलते हैं, इसके इक्वल टू क्या होता है, ब्याज। अगर हमारे पास मूलधन हो, समय हो, दर हो, और तो हम इसका मल्टीप्लाई करके सौ का डिवाइड करके, सौ का डिवाइड क्यों करते हैं, क्योंकि दर हमेशा परसेंटेज में होती है, तो हम परसेंटेज हटाने के लिए डिवाइड में क्या करते हैं, सौ, तो हमारा क्या आ जाता है, ब्याज। यानी कि हम, हमारे पास फार्मूला है समय इंटू मूलधन इंटू दर, यानी कि time into principal into rate divide सौ इक्वल टू इंटरेस्ट। तो हमें याद करने के लिए हम कैसे याद कर सकते हैं, हमारे याद नहीं रहता तो हम इसको याद कर सकते हैं समुंदर। क्या याद कर सकते हैं, समुंदर। देखो भी समुंदर, समुंदर बटे सौ। समझ में आई बात? इसका स, इसका मुंह और इसका दर, समुद्र बटे सौ इक्वल टू किसके होता है, ब्याज के होता है। तो हम बढ़ते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, राम ने आठ सौ रुपये की राशि उधार ली। कितने रुपए की, आठ सौ रुपये की। तो बताओ दस परसेंट की ब्याज दर से वह तीन वर्ष के बाद कितना ब्याज हो जाएगा। आठ सौ रुपये की राशि उधार ली है तो हमें टीपीआर याद रखना है, टीपीआर हमें याद के, क्या रखना है, टीपीआर यानी कि समुद्र भी बोल सकते हैं। बटे में क्या रखना है, सौ। हमें याद रखना है टीपीआर, टीपीआर यानी कि टीपीआर या समुद्र, T T P R, T P R बटे सौ। टी हमारा कितना है, टी हमारा है दो, तीन वर्ष, और हमारा पी कितना है भी आठ सौ, और आर कितना है हमारा दस, और बटे में क्या आ जाएगा सौ। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आठ को तीन से गुणा चौबीस, चौबीस को दस से गुणा किया दो सौ चालीस। हमारा इसका राइट आंसर ब्याज कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस रुपये। दो सौ चालीस रुपये हमारा इसका राइट आंसर होगा। क्यों होगा समझ में आ गया होगा। ऐसे भी कर सकते हो आप, स्टार्टिंग में कर सकते हो मूलधन कितना आठ सौ इंटू आप कर सकते हो दस इंटू कर सकते हो, मल्टीप्लाई कर सकते हो आप थ्री डिवाइड में सौ, इसको कैंसिल किया, आठ ढाई अस्सी, अस्सी को तीन से गुणा किया तो दो सौ चालीस, तो टू, टू फोर जीरो इसका राइट आंसर हमारा दो नंबर ऑप्शन राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहन ने पंद्रह सौ रुपये की राशि उधार ली, यानी कि मोहन ने पंद्रह सौ रुपये राशि उधार ली। बताओ पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष बाद मोहन कितनी राशि अदा करेगा। क्वेश्चन आराम से पढ़ना है, गलती नहीं करनी है आपको। मोहन ने पंद्रह सौ रुपये की राशि उधार ली, बताओ पाँच परसेंट की दर से वह दो वर्ष बाद कितनी हो जाएगा। आपको जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स के अंदर इसका रिप्लाई करना है, इसका आंसर क्या होगा। तो हम इस क्वेश्चन को लिखते हैं कि क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। तो पंद्रह सौ रुपये की राशि है, राशि कितने की है, पंद्रह सौ। आपको फार्मूला याद है, पंद्रह सौ रुपये की राशि, तो इंटू पाँच परसेंट दर है और दो वर्ष बाद। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं ब्याज, दो जीरो से दो जीरो, पंद्रह पाँच पचहत्तर और को दो से गुणा किया एक सौ पचास, यहाँ पे आ, आ जाता है हमारा एक सौ पचास। एक सौ पचास क्या आ गया है हमारा ब्याज आ गया है। काफ़ी बच्चे इसको सीधा डायरेक्ट क्या कर देते हैं, एक नंबर ऑप्शन कर देते हैं, लेकिन ये एक नंबर ऑप्शन क्या है हमारा गलत है, क्योंकि 150 तो क्या है ब्याज है। हमें क्या पूछा है, कितनी राशि अदा करनी होगी। हमें एक सौ पचास रुपये तो ब्याज अदा करना होगा और पंद्रह सौ रुपये की राशि जो उधार ली थी वो पंद्रह सौ प्लस एक सौ पचास टोटल अदा करनी होगी, यानी कि मिश्र धन हमारा कितना होगा सोलह सौ पचास। कितना होगा सोलह सौ पचास। तो इसका राइट आंसर हमारा ना कि ए होगा, हमारा राइट आंसर होगा इसका तीन नंबर सोलह सौ पचास। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा तीन नंबर। तो तीन नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं, किसी धन राशि का साधारण ब्याज उसका पचास परसेंट है, यदि समय दो वर्ष हो तो ब्याज दर क्या होगी। हमें यह बताना है कि ब्याज की दर पूछा है, पीछे हमें पूछा था ब्याज पूछा था, उसके बाद में मिश्र धन पूछा है, अब की बार क्या पूछा है दर। तो किसी धनराशि का साधारण ब्याज उसका पचास परसेंट है, तो मूलधन मान लेते हैं हम सौ। क्या मान लेते हैं सौ, जिसके अंदर मूलधन नहीं दिया आपको सौ मानना है। उसके बाद में दो वर्ष है, दो वर्ष है, हमें क्या नहीं दिया गया, दर नहीं दी गई, दर हम मान लेते हैं आर और डिवाइड में क्या लेते हैं सौ, और बराबर में कितना है पचास परसेंट है, तो सौ रुपये मूलधन है, तो हमारा ब्याज कितना हुआ अभी पचास रुपये। दो जीरो से दो जीरो, टू आर बराबर पचास है तो आर बराबर कितना होगा अभी पच्चीस। आर बराबर कितना होगा पच्चीस, क्योंकि टू का हम पचास के अंदर डिवाइड कर देंगे तो हमारा राइट आंसर होगा हमारा पच्चीस। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको इसका राइट आंसर देना है कमेंट बॉक्स के अंदर, जल्दी से जल्दी क्वेश्चन नंबर चार का कमेंट बॉक्स के अंदर राइट आंसर दें। तो यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की राशि किस साधारण ब्याज की दर से उधार दी जाए तो तीन वर्षों में उसका ब्याज एक सौ अस्सी रुपये हो जाए। पंद्रह सौ रुपये की राशि है, कितने रुपए की राशि है अभी पंद्रह सौ रुपये की। किस दर से आर का मान ज्ञात करना है, सेम वैसा ही क्वेश्चन है। तीन वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए उधार दी जाए और वो कितने हो जाती है एक सौ अस्सी रुपये हो जाती है। कितने एक सौ अस्सी, तो दो जीरो से दो जीरो, तो पंद्रह आती है पैंतालीस, पैंतालीस इंटू आर बराबर एक सौ अस्सी। आर का मान ज्ञात करेंगे तो आर क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी बट्टे में पैंतालीस, पैंतालीस को यहाँ पे इस कैंसिल करेंगे कितना आ जाएगा चार, आर हमारा क्या आ गया चार परसेंट। तो ये समझ में आ गया होगा सभी साथियों के। अगर समझ में नहीं आता आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी लिख सकते हैं, आपके सभी डाउट का समाधान होगा। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी धनराशि पर साधारण ब्याज उस धनराशि का पच्चीस परसेंट है, यानी कि किसी धनराशि सौ रुपये है, धनराशि क्या मान लेते हैं, सौ रुपये है, तो धनराशि का साधारण ब्याज पच्चीस प्रतिशत, यदि दर और समय संख्यात्मक मान बराबर है, दर और समय बराबर है, दर ए है तो समय भी ए है, दर बी है तो समय भी बी है, तो ए ए मान लेते हैं, एक्स एक्स मान लो, तो ये बराबर है, यहाँ पर क्या आ गया सौ, और हमारा उसका धनराशि का पच्चीस परसेंट है तो धन सौ है तो ब्याज कितना हो गया पच्चीस होगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ए स्क्वायर बराबर पच्चीस है, क्या है भी पच्चीस, ए बराबर क्या होगा पाँच, क्योंकि ये इसका स्क्वायर रूट इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा पाँच, ए बराबर क्या आ जाएगा पाँच, तो हमारा इसका राइट आंसर होगा पाँच परसेंट। इसके बाद में हम पढ़ेंगे इसका ही नेक्स्ट पार्ट। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो एक बार आपने आपके YouTube channel study point arts को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो के लिए आपके नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपको और अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने साथियों को भी शेयर करें। और थैंक्स फॉर वाचिंग। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, अगर आपको किसी भी प्रकार का सजेशन देना है वो भी सजेशन दें। थैंक्स फॉर वाचिंग एक बार फिर।